पूरे भारत में लोग हर साल 26 जन्बरी का बेसबरी से इंतजार करते हैं और इस दिन को गर्तंद दिवस के रूप में मनाते हैं यह एक एतिहासी घटना है क्योंकि 26 जन्बरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ था गर्तंद दिवस पूरे भारत में महान देश भक्ती और उत्सा के साथ मनाया जाता है क्योंकि इस दिन देश एक स्वतंतर गणनाज्य बन गया था इस बर्स भारत अपना चोहतरवा गर्तंद दिवस मनाएगा और हमेशा की तरह नई दिल्ली सेन्य परेड और सांस्कृतिक प मनाया जाता है जब हमारा देश एक संप्रभू गर्तंत राष्टे के रूप में अपने आप में आया था 15 अगस्त 1947 को स्वतंतरता प्राप्त करने के बाद भारत को तब तक पूर्ण स्वतंतरता प्राप्त नहीं हुई जब तक कि उसने अपने स्वयम के संविधान को नही की गोरव साली घटना को चिन्यत करने के लिए मनाया जाता है स्वतंतर भारत के पित्थम राष्टपती के रूप में डॉक्टर राजिंत प्रशात का सपत ग्रेहन स्वतंतर भारत के इतिहास में दर्ज है गरतन्त दिवस के दिन देश के राष्टपती इंडिया गेट के राजपत पर तिरंगा जंडा फैराते हैं इस खास मोके पर भव्य परेड का आयोजन किया जाता है साथ ही परेड राजपत से सुरू होकर लाल किले तक जाती है बारत 26 जनवरी 1950 को सुबह 10 बच कर 18 मिनट पर एक गरतन्त राष्टे बना उसके ठीक 6 मिनट बाद 10 बच कर 24 मिनट पर डक्टर आजंत परशाद ने बारत के पहले राष्टपती के रूप में सफतली थी गरतन्त दिवस के खास मोके पर हर साल इंडिया गेट से लेकर राष्टपती भवन तक राजपत पर भव्या परेड भी होती है इस परेड में भारतिय सेना, बायू सेना, नो सेना, आदी के बिविन बल भाग लेते हैं कहा मनाया गया पहला गरतन्त दिवस? स्वतंतर भारत ने पहली वार 26 जन्बरी 1950 को पहला गरतन्त दिवस मनाया गया था इस दिन देश का सम्मिधान लाग हुआ था पहली वार गरतन्त दिवस परेड का आयोजन पुराने किले के सामने इस्थित इर्विन इस्टेडियम में किया गया बरतमान में दिल्ली चिडिया घर इसी इस्थान पर है और इर्विन इस्टेडियम को बाद में नेशनल इस्टेडियम और मेजर ध्यानचन नेशनल इस्टेडियम के नाम से जाना जाता था कव मनाया गया पहला गरतन्त दिवस 26 जनबरी 1950 को भारत को अपना पहला राष्टपती भी मिला इस दिन सुब्य 10 बच कर 18 मिनट पर देश का सम्मेधान लागू होने के 6 मिनट वाद यानि 10 बच कर 24 मिनट पर डक्टर राजन्द परशाद ने राष्टपती पदगी सपतली और पिर्थम राष्टपती डक्टर राजन्द परशाद ने इर्विन इस्टेडियम में देश का तिरंगा फहराया इसके बाद उन्होंने 26 जनबरी को राष्ट्रे अबकास भी घोशित किया पूर्ण स्वतंतरता की अब धारणा ने 31 दिसंबर 1929 को भारतिय राष्ट्रे कांग्रेस के लाहोर अधिवेशन में जड़े जमाली जिसकी अद्धक्चता पंडित जवाहलार नहरू ने की थी इस एतिहासिक सभा में सभी नेता एक साथ बिटिस सासन से पूर्ण स्वतंतरता की सपत लेने पहुंचे सैविने अवग्य अंदोलन के बाद 26 जनबरी 1930 को पूर्ण स्वराज्य दिवस के रूप में मनाया गया और भारती राजनितिक दलों और स्वतंतरता सेनानियों द्वारा मनाया गया बाद में 9 दिसंबर 1946 को भारत की संभीधान सवाने प्रिस्ताबिस संभीधान की दिसा में काम करने के लिए कई स्थमीतियों की नियुक्ति की कई बहसों और संसुधनों के बाद भारते संभीधान को आधिकारिक तोर पर तीन साल बाद 26 नवंबर 1949 को अपनाया गया था और भब्य 21 तोपो की सलामी के साथ राष्ट दोच फैराते हैं इसके बाद भैस सस्तर बलो की कर्मियों को उनके सहासी कर्तियों के लिए सरवोच्चे बीड़ता पुरुसकार जैसे असोक चक्र, कीर्ती चक्र, शोर्य चक्र और सैनापद प्रदान करने के लिए आगे बढ़ते हैं भारत के प्रदान मंतरी इंडिया गेट इसमारक पर सरदानजली अरपित करते हैं और उन सेनिकों की याद में दो मिनट का मोन रखते हैं जिन्होंने अपने देश की स्वतंतरता के लिए बलिदान दिया भारत भर में गर्तंद दिवस समारो दिन के महत्व को मनाने के लिए सारवजनी कारालिय और स्कूल बंद रहते हैं गरतंद दिवस देश के सभी हिस्सों में मनाया जाता है जिसकी सुरुवात ध्वजरोहर समहारों और स्कूल और कालेजों के छात्रों द्वारा परेड के साथ होती है लोग तिरंगे की टी सेट और बैंड पहनते हैं जबकि सरकारी इमारतें और घरों पर राष्ट धज भी फेराते हैं इस दिन लोग प्रेरक कविताएं और देशवक्ती संदेश लिखते हैं और उन्हें दोस्तों रिष्टदारों और परिचितों को भेजते हैं हर सहर और कोलोनियों में रहने वाले लोग गरतंद दिवस को पूरे उत्रा और भागिदारी के साथ मनाते हैं तो आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए अपना खैल लखें जै हिन जै भारत भारत मता की जै